Dear students, today we will start our fourth uh, chapter which is inserting objects in Word. Okay, getting? So सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वर्ड होता क्या है। ओके, वर्ड को हम MS Word बोलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ओके, तो वर्ड क्या है? एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है और ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। गेटिंग? सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है MS Word. कौन सा सॉफ्टवेयर है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और ये कैसा सॉफ्टवेयर है? वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। इसका यूज़ किसके लिए किया जाता है? इसका यूज़ टेक्स्ट को टाइप करने के लिए, एडिट करने के लिए और उसको फॉर्मेट करने के लिए। ओके, और, और उसको फॉर्मेट करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? MS Word का यूज़ किया जाता है या फिर वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। Getting? I am repeating this again कि जो वर्ड है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है और MS Word क्या है? एक word processing software. Okay, getting? इसका यूज़ किसके लिए किया जाता है? टेक्स्ट को टाइप करने के लिए, एडिट करने के लिए और फॉर्मेट करने के लिए। ओके, फॉर्मेट करना मीन्स उसको अच्छे से दिख, अच्छा दिखने के लिए उस पर कुछ स्पेशल इफेक्ट्स ऐड करना, उसको हम बोलते हैं फॉर्मेटिंग। ओके, then इसमें हम MS Word में हम पिक्चर्स भी इंसर्ट कर सकते हैं, कुछ शेप्स भी ड्रॉ कर सकते हैं, जिससे कि अपना जो डॉक्यूमेंट है वो कैसा दिखे, अट्रैक्टिव दिखे। ओके, अब देखें आप, हम MS Word में पिक्चर्स भी और कई सारे शेप्स भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो MS Word के अपने को क्या प्रोवाइड करता है? रेडीमेड शेप्स प्रोवाइड करता है, जो पहले से ही MS Word में MS Word में स्टोर होते हैं। ओके, जिनको हम आसानी से वहाँ से उनको सिलेक्ट करके और आसानी से अपने डॉक्यूमेंट में पेस्ट कर सकते हैं उनको। ओके, और उनके अंदर यदि आप चाहते हैं, उन शेप्स के अंदर कुछ टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, उनके अंदर कलर फिल करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। आपको पता है कि MS Word आपको एट टाइप्स की शेप्स कैटेगरी प्रोवाइड करता है। उनमें से कुछ इस टाइप से हैं, लाइंस रहती हैं, कुछ रेक्टेंगल शेप रहते हैं, बेसिक शेप्स रहते हैं जैसे triangle, square, okay, block arrows रहते हैं, एरोज रहते हैं जैसे up down, left right, okay, equation shapes रहते हैं, फ्लो चार्ट्स रहते हैं, कुछ कॉल आउट्स रहते हैं एंड स्टार्स एंड बैनर्स रहते हैं। तो Inserting Shapes हम MS Word में शेप्स को कैसे इंसर्ट करते हैं, ओके, तो उससे रिलेटेड मैं आपको एक प्रैक्टिकल वीडियो सेंड करूंगा। तो उससे पहले हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि मैं प्रैक्टिकल वीडियोस आपको एक साथ सेंड करूंगा। ओके, इसमें क्या है, नेक्स्ट में फॉर्मेटिंग अ शेप। आप चाहें तो शेप्स में कलर फिल कर सकते हैं, जैसा कि आप नीचे इस बॉक्स में दिख रहा है, आपने कोई शेप सिलेक्ट किया, ओके, उस शेप में यदि चाहते हो आप कि उसमें ये कलर्स दिए गए हैं, इनमें से आप कोई भी कलर फिल कर सकते हो। शेप में आउटलाइन भी डाल सकते हो, ओके, शेप्स में, अ, कुछ, अ, इफेक्ट भी डाल सकते हो, जैसे आप जो भी शेप आपने, अ, इंसर्ट किया है, आप चाहते हैं कि उसमें शेडो, उसकी शेडो दिखे, ओके, तो, अ, तो इस टाइप के आप स्पेशल इफेक्ट भी उसमें आप शेप्स में डाल सकते हैं। तो इससे रिलेटेड भी मैं वीडियो सेंड करूंगा, प्रैक्टिकल वीडियो रहेगा, आप देख सकते हैं उसमें हम कैसे करते हैं। Okay, then in the next heading we will discuss about the adding text in a shape. आप चाहते हैं कि आपने जो भी शेप आपने इंसर्ट किया है उसके अंदर यदि आप चाहते हैं कुछ लिखना चाहते हैं, जैसे मैंने ये आपको ये, अ, डायमंड शेप मैंने एंटर किया, इंसर्ट किया, ओके, मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर मैं कलर फिल करके और, अ, कुछ टेक्स्ट राइट कर दूँ, तो MS Word आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। आप आसानी से उसके अंदर टेक्स्ट, अ, जो शेप्स हैं उस, उसके अंदर आप टेक्स्ट राइट कर सकते हैं। Okay, now the next heading is inserting word art. Word art feature का यूज़ किसके लिए किया जाता है? शेप्स के अंदर या फिर हम, अ, MS Word में मोस्टली जो वर्ड आर्ट फीचर है उसका यूज़ हेडिंग्स को राइट करने के लिए किया जाता है। ओके, ये इससे क्या होता है कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो बहुत ही अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव दिखता है। ओके, तो word art command, word art feature का यूज़ किसके लिए किया जाता है? डेकोरेटिव टेक्स्ट को राइट, अ, डेकोरेटिव टेक्स्ट राइट करने के लिए किया जाता है। तो जो वर्ड आर्ट फीचर है बहुत ही अच्छा फीचर है, इससे हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो बहुत ही अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव दिखता है और इसका यूज़ मोस्टली हेडिंग्स राइट करने के लिए किया जाता है। ओके, तो word art, uh, uh, in, in a simple way we can say that, uh, एक सिंपल वे में हम कह सकते हैं कि वर्ड आर्ट फीचर का यूज़ किसके लिए किया जाता है? डॉक्यूमेंट में डेकोरेटिव टेक्स्ट राइट करने के लिए वर्ड आर्ट फीचर का यूज़ किया जाता है। ओके, तो इससे भी रिलेटेड मैं आपको प्रैक्टिकल वीडियो सेंड करूंगा कि किस टाइप से MS Word में हम वर्ड आर्ट फीचर का यूज़ करते हैं। तो ये चारों के चारों वीडियोस, प्रैक्टिकल वीडियोस मैं आपको इस वीडियो के बाद सेंड कर रहा हूँ। Okay, so, uh, you can learn easily. Okay, आप आसानी से सीख, अ, सक-, आसानी से सीख सकते हैं। गेटिंग? Thank you.